तो बच्चो आई नो आप वेट कर रहे हैं अपने नेक्स लेसन की तो चलिए आज हम पढ़ते हैं अपना पार्ट चार जिसका नाम है अधिक बलवान कौन तो अब आप लोग सोच रहे होगे कि यह किसमें प्रतिस परदा हो रही है मतलग कम्पिटिशन हो रहा है यह हो रहा है हवा और सूरज के बीच में तभी वो पूछते हैं कि अधिक बलवान कौन तो इसी अधारित पर इस पार्ट का नाम बना है तो चलिए इसकी कहानी के बारे में पढ़ते हैं एक बार हवा और सूरज में बहस शिड़ जाती है हवा ने सूरज से कहा मैं तुम से अधिक बलवान हूँ मतलब ताकतवर हूँ सूरज ने हवा से कहा मुझ में तुम से ज़्यादा ताकत है सूरज भी अपनी ताकत दीखाना चाता है तो इतने में हवा की नजर एक आदमी पर पड़ती है तो हवा ने कहा इस तरह बैस करने से कोई फाइदा नहीं है इस आदमी का कोट उतरवा दें वही ज़्यादा बलवान है मतलब जो इस आदमी का कोट उतरवा देगा वही ज़्यादा बलवान होगा सूरज हवा की बात मान गया उसने कहा ठीक है दिखाओ अपनी ताकत तो हवा ने क्या किया वो जोर जोर से चलने लगी इतने में आदमी की टोपी उड़ गई और इतने में उसका कोट उड़ता तो उसने अपने कोट को जोर से पकड़ लिया और हातों से शरीर से लपेटे रखा जल्दी जल्दी से कोट के बटन बंद कर लिये और हवा जोर से चलने लगी अंत में आदमी नीचे पड़ गया मतलब गिर गया तो हवा अपनी जोर जोर से हवा देने के कारण ठक गी अब सूरज ने का दिखा दी तुमने अपनी ताकत अब मेरी ताकत देखो तो आदमी ने कोट के बटन खोल दिये क्योंकि सूरज जोर से तपने लगा सूरज की गर्मी बढ़ गई और आदमी ने अपना गर्मी के कारण कोट उतार दियो के पसीने छूटने लगे सूरज ने का क्यों देखी मेरी ताकत उतरवा दिया ना कोट तो हवा ने सूरज को नतमस्तक मतलब नमस्कार किया और कहा मान गई तुमारी ताकत तो बच्चो ये आज का हमारा पार्ट समापत हुआ इस पार्ट से तुमने क्या चीखा कि हमेशा अपने दिमाग से ताकत दिखाई जाती है तो हमेशा दिमाग से काम लेना चाहिए और बच्चो अपना पार्ट ध्यान से सुनकर इसके प्रशन उतरों को ध्यान पूरवक लिखने की कोशिश करें थैंक यू, हैव नाइस डे झाले